हलो दोस्तों, तो आज हम आपको शौनक रिशी के बारे में बताएंगे ये वेदवेत्ता रिशी कात्यायन जी के गुरू है और इनका महाभारत में भी एक महत्वपूर्ण स्थान है उग्रस्रव सोती जी ने शौनक आदी रिशीयों को नैमिश नामक वन में महाभारत की कथा सुनाई थी इसलिए महाभारत की कथा में भी आता है कि उग्रस्रव ने शौनक आदी रिशीयों से ये कहा अर्थात वे सब रिशी जो जिनमें सबसे प्रमुक आगे बैठे थे वे शौनक थे इसलिए शौनक आदी रिशी कहा गया है आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगाओगा धन्यवाद दोस्तों